बहरहाल बढ़ते हैं आगे। आज Congress के सबसे बड़े कार्यक्रम का आगाज हो गया। कन्याकुमारी से राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा को हरी झंडी दिखाई। माना जा रहा है कि 2024 के चुनाव से पहले राहुल गांधी ने हुंकार भरी है, लेकिन Congress अभी भी 2024 के चुनाव को लेकर खामोश है, क्योंकि Congress को खुद समझ नहीं आ रहा है कि वो फ्रंट पर आकर मोदी सरकार से मुकाबला करे या फिर विपक्षी दलों के साझे कार्यक्रम में हिस्सेदार बने, क्योंकि कुछ घंटे पहले ही नीतीश कुमार ने राहुल गांधी से मुलाकात की थी और प्रधानमंत्री पद की दावेदारी पर कोई भी अपना नाम आगे बढ़ाने को तैयार नहीं है।
समंदर के किनारे से ये Congress की सियासत की नई शुरुआत है। हिंदुस्तान के आखिरी छोर कन्याकुमारी से शुरू हुई Congress की ये भारत जोड़ो यात्रा 3500 किलोमीटर चलने के बाद कश्मीर में समाप्त होगी और 12 राज्यों से गुजरते हुए Congress का सिर्फ एक ही संदेश होगा, 2024 विजय। राहुल गांधी भारत जोड़ो यात्रा को हरी झंडी दिखाने से पहले तमिलनाडु के श्री पेरुम्बदूर पहुंचे। यहां वो अपने पिता राजीव गांधी के शहीद स्मारक पर गए, जहां उनकी हत्या हुई थी। यहां राहुल ने उन लोगों के परिजनों से भी मुलाकात की जिन्होंने राजीव गांधी के साथ उस बम ब्लास्ट में जान गंवाई थी। मकसद था Congress देश को जोड़ना चाहती है। राहुल ने ट्वीट भी किया, नफरत और बंटवारे की राजनीति में मैंने अपने पिता को खो दिया, मैं अपने प्यारे देश को इसमें नहीं खोऊंगा। प्यार नफरत को जीत लेगा, आशा डर को हरा देगी, हम सब मिलकर मात देंगे।
राहुल जी आगे जाकर एक रैली का संबोधन करेंगे और भारत जोड़ो यात्रा का आगाज करेंगे, उसकी शुरुआत करेंगे। आज सवेरे वो श्री पेरम्बदूर में उस स्थान पर बैठे जहां पर उनके पिता की शहादत हुई थी, जहां पर उनके पिता के टुकड़े टुकड़े हो गए थे, और वहां पर बैठकर उन्होंने ये चरितार्थ किया कि कैसे उदार मन से, प्रेम से, माफ करके, बिना नफरत के, बिना गुस्से के इस देश को जोड़ा जाएगा। और ये काम सिर्फ राहुल गांधी कर सकते हैं।
150 दिन तक चलने वाले Congress की भारत जोड़ो यात्रा भले ही गैर राजनीतिक हो, लेकिन इसका मकसद शुद्ध रूप से राजनीतिक ही निकाला जा रहा है। इस यात्रा को लेकर Congress के 3 सिद्धांत हैं। पहला, धर्मनिरपेक्ष भावना के लिए देश के लोगों को जोड़ना। दूसरा, करोड़ों भारतीयों की आवाज को बुलंद करना। और तीसरा, देश मौजूदा वक्त में जिन समस्याओं से जूझ रहा है इसके बारे में जनता से बात करना। राहुल गांधी ने कहा था कि ये किसी तपस्या से कम नहीं।
कह सकते हैं कि राहुल गांधी ने 2024 के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दी है। 4 सितंबर को पहले दिल्ली के रामलीला मैदान में महंगाई पर हल्ला बोल रैली हुई और अब भारत जोड़ो के नाम पर बड़ा संदेश दिया गया है। लेकिन राहुल की इस कोशिश पर भाजपा के उन नेताओं ने ही चुभता हुआ हमला बोला है जो पहले कांग्रेसी हुआ करते थे।
अगर आज भारत जोड़ने की बात कर रहे हैं तो उन्हें देश की जनता के सामने जवाब देना पड़ेगा कि भारत जोड़ो का काम तो जब नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में 5 अगस्त 2019 को भारत के गृह मंत्री श्री अमित शाह जी, वो जम्मू कश्मीर जो भारत का अभिन्न अंग है, उस समय भी Congress पार्टी ने लोकसभा में विरोध किया था, राज्यसभा में विरोध किया था। तो अगर भारत को जोड़ने की Congress पार्टी की अब मंशा होती तो शायद सबसे पहले उस संविधान संशोधन के बिल का समर्थन करते। तो
ये बस और बस Congress पार्टी के नए नए पैंतरे हैं जो समय समय पे वो निकालते रहते हैं। जनता में वो पता नहीं क्या फैलाना चाहते हैं या किस टाइप का कन्फ्यूजन पैदा करना चाहते हैं अपनी इस योजना को ऐसा नाम देके, भारत जोड़ो यात्रा। तो आप क्या कहने की, आपके कहने का क्या तात्पर्य है कि क्या भारत टूट गया है या भारतीय जनता पार्टी ने भारत को तोड़ दिया है?
कन्याकुमारी से कश्मीर तक Congress के लिए सियासी जमीन कितनी उपजाऊ है, ये राहुल को इस रैली के जरिए समझ में आ जाएगा। और 5 महीने के बाद जब ये यात्रा खत्म होगी तो बहुत कुछ साफ हो जाएगा। साफ तो ये भी हो जाएगा कि बेरोजगारी और महंगाई के नाम पर जिस लड़ाई की राहुल अगुवाई करना चाहते हैं वो कितनी दमदार है। राहुल की इस भारत जोड़ो यात्रा के कई सियासी मायने हैं। इसका एक संदेश उन नेताओं तक भी जाएगा जो 24 के चुनाव के लिए दिल्ली तक दौड़ लगा रहे हैं और क्षेत्रीय दलों से मुलाकात कर रहे हैं। लेकिन असल सवाल तो ये है कि इस यात्रा से Congress कितनी मजबूत होगी, क्योंकि राजस्थान और छत्तीसगढ़ को छोड़ दिया जाए तो Congress कहीं भी अकेले दम पर सत्ता में नहीं। और संकट इस बात का है कि 24 के चुनाव में राहुल ही नेतृत्व करेंगे या फिर कोई और क्षेत्रीय नेता Congress के साथ खेला कर देगा। ABP Ganga के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।